Hello everyone, this is Manish, welcome back to my YouTube channel Corpus juris. जैसा कि हम जो है Process to compel appearance में जो है हम अपने प्रीवियस वीडियो में Summon के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। चूँकि Process to compel appearance जो है Crpc के Chapter 6 में, 6 में बताया गया है, तो इसमें जो है Process to compel appearance में थ्री तरह की कैटेगरीज डिवाइड किए हैं। पहला Summon, जो सेक्शन 61 से लेकर के जो है आपका 69 तक बताता है। वहीं दूसरा जो पॉइंट है वो Warrant का है, जो सेक्शन 70 से लेकर के 81 तक बताता है। और तीसरा जो पॉइंट है आपका वो प्रोक्लेमेशन अटैचमेंट, जिसको कहते हैं उद्घोषणा और कुर्की, जो सेक्शन 82 से लेकर के सेक्शन 90 तक बताता है। ठीक है, तो हम अपने प्रीवियस वीडियो में सेक्शन जो Summon वाला पार्ट है वो पूरा हम सेक्शन वाइज कवर कर दिए हैं। यदि हमारा जो ये प्रीवियस वीडियो है Summon का यदि हम नहीं देखे हैं तो प्लीज़ हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ जो है उस सारे वीडियोस अप, अपलोडेड हैं, वहाँ से आप उसका लाभ उठा सकते हैं। और यदि हमारे चैनल में नए व्यूअर्स हो तो प्लीज़ Subscribe जरूर कर लें। और ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। तो आज का इस वीडियो जो है स्पेशल हम Warrant को लेकर क्या है, तो चूंकि Warrant कब जो है जो किसी अभियुक्त के या किसी साक्षी के विरुद्ध जो है पेश किया जाता है, तो सबसे पहले बात करें कि जब Summon भेज दिया जाता है तो अगर Summon की तामीली नहीं हो पाई है, जो तमाम सेक्शंस पीछे हमने डिस्कस किया है उसके अंतर्गत, तो न्यायालय क्या करता है, Warrant जारी करता है ऐसे व्यक्ति के विरुद्ध। ठीक है, Warrant जो है, Warrant की बात करें Crpc के अंतर्गत, तो Warrant का जो सेक्शन है वो सेक्शन 72 81 तक है। ये चीज आपको दिमाग में रखना है, यानी कि Warrant का जो सेक्शन है वो सेक्शन 72 81 तक है। उसके बाद जो है प्रोक्लेमेशन और अटैचमेंट स्टार्ट हो जाता है। अब बात करें Warrant की, तो पूरे Crpc में कहीं भी Warrant का डेफिनेशन नहीं देकर रखा है, यानी कि Warrant का डेफिनेशन आपको Crpc में नहीं मिलेगा। Crpc का जो सेकेंड शेड्यूल है, जो सेकेंड शेड्यूल है उसका फॉर्म नंबर, नंबर 2, यानी कि जो प्रारूप संख्या है, प्रारूप संख्या की बात करें तो प्रारूप संख्या 2 से हम इसको जो है क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे यह स्पष्ट अगर हम कर दें कि ये जो है यानी कि कहीं भी Crpc में जो है Warrant को डिफाइन नहीं किया गया है।
लेकिन अगर हम इसके स्पष्टीकरण की बात कर दें कि वाकई में WARRANT होता क्या है, तो ये चीज़ जो है हम Crpc के जो सेकंड शेड्यूल है उसके फॉर्म नंबर टू यानी कि प्रारूप संख्या दो से हम समझ सकते हैं। तो प्रारूप संख्या दो में क्या है, बताया गया कि ये बेसिकली जो है न्यायालय का एक आदेश होता है। ठीक है, ये जो है न्यायालय का, का एक प्रकार का आदेश होता है, यानी कि ये कोर्ट का एक प्रकार का क्या होता है, ऑर्डर होता है। ठीक है, और ये जो है ये ऑर्डर क्या करता है, कोर्ट के द्वारा जो है दिया जाता है किसी पुलिस अधिकारी को, किसी पुलिस अधिकारी को ऐसा जो है आदेश दिया जाता है कि जिसके विरुद्ध Summon की तामीली के लिए कहा गया था वो हो नहीं पाया है, वो व्यक्ति जो है कोर्ट के सामने पेश नहीं हो पाया है, उसको जो है WARRANT के द्वारा जो है उसकी पेशगी करवाया जाए, यानी कोर्ट के सामने अपीयर करा जाए। तो ऐसा जो WARRANT है वो किसी कोर्ट का ऑर्डर होता है। वो कोर्ट का ऑर्डर जो है किसको दिया जाता है, पुलिस ऑफिसर को, यानी कि पुलिस अधिकारी को जो है वो दे दिया जाता है। ठीक है, कि ऐसे व्यक्ति को, यानी कि ऐसे व्यक्ति को एक सर्टेन डेट और टाइम दे दिया जाता है, एक निश्चित समय दे दिया जाता है कि ऐसे डेट और टाइम पर जो है ऐसे व्यक्ति को कि अपीयरेंस करा जाए, यानी अपीयर करा जाए कोर्ट के सामने। ठीक है, एक बार फिर से हम क्लियर करवा दें कि सेक्शन 70 टू एटीन, 81 तक जो है आपका ये WARRANT दे के रखा है। ये किसी व्यक्ति के विरुद्ध जारी होता है, वो अभियुक्त भी हो सकता है और साक्षी भी हो सकता है। ठीक है, तब जारी होता है जब Summon के द्वारा जो है उस व्यक्ति की तामीली या अपीयरेंस नहीं हो पाता है, तब WARRANT जो है कोर्ट जारी होता है। इसका डेफिनेशन नहीं दिया है, लेकिन हम इसको समझ सकते हैं सेकंड शेड्यूल के फॉर्म नंबर टू से, जो बताता है कि WARRANT जो है एक न्यायालयी आदेश होता है जो किसी पुलिस अधिकारी को दिया जाता है कि ऐसे अमुक आदमी को जो है पकड़ करके, ठीक है, अरेस्ट करके, करके उसको जो है कोर्ट के सामने लेके आया जाए, अपीयर करा जाए, एक डेट और निश्चित जो है टाइम दे दिया जाता है। ठीक है, तो ये था। अब जो है क्या जो ये जो सेक्शन 70 जो कहता है वो किस, वो सेक्शन किस तरह से जो है कहता है उसको हम देख लेते हैं। तो ये जो है सेक्शन 70 जो है यहाँ हम लिख देते हैं बेसिकली क्या कहता है। ये जो मार्जिनल नोट इसका लिखा हुआ है, लिखा है form of warrant of arrest, form of Warrant of arrest and duration, and duration, यानी कि ये आपका यहाँ पे लिखा हुआ बेयर एक्ट की लैंग्वेज, यानी कि गिरफ्तारी का के WARRANT का प्रारूप और अवधि। जैसा कि आप जो है हमारे प्रीवियस वीडियो में देखे होंगे Summon के केस में, तो Summon, Summon जो सेक्शन 61 का उसका जो मार्जिनल नोट है वो सीधे सीधे फॉर्म ऑफ Summon की बात करता है। यहाँ पे ये भी बात कर रहा है फॉर्म ऑफ WARRANT की तो बात कर रहा है, लेकिन साथ ही साथ जो है अरेस्ट की भी बात कर रहा है और DURATION की बात कर रहा है। तो इस पॉइंट को आपको समझ में आना चाहिए कि ये बता रहा है किन किन चीज़ों को कि WARRANT का प्रारूप कैसा होगा और अरेस्ट की बात करता है। तो अरेस्ट किस व्यक्ति का, कि जिस व्यक्ति के विरुद्ध जो है वो WARRANT जारी किया गया उस व्यक्ति की गिरफ्तारी की बात करता है, और ऐसे समय अंतराल की बात करता है कि जिस समय उसको न्यायालय के समक्ष जो है पेश किया जाना चाहिए। ठीक है, तो हम बात कर लेते हैं कि क्या सेक्शन की लैंग्वेज है उसको हम देख लेते हैं। तो पहला जो सेक्शन 70 का सब सेक्शन 1 क्या कहता है उसको हम सबसे पहले देखते हैं। तो ये कहता है कि न्यायालय द्वारा इस संहिता के अधीन जारी किया गया गिरफ्तारी का प्रत्येक WARRANT लिखित रूप में और ऐसे न्यायालय के पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर होंगे और उस पर न्यायालय की मुद्रा लगी होगी। ठीक है, तो इसकी जो प्रारूप और अवधि है इसमें बात किया गया। तो जैसा कि हमने जो है फॉर्म ऑफ Summon की बात की तो उसमें भी यही कुछ बातें थी। ठीक है, क्या बातें थी फॉर्म ऑफ Summon में? तो सबसे पहला बात ये थी, जिस तरह से वहाँ पे उसी तरह से यहाँ पे भी है कि उसमें जो है क्या होना चाहिए, वो जो WARRANT है वो लिखित रूप से होना चाहिए। ठीक है, यानी कि गिरफ्तारी का WARRANT जो है, गिरफ्तारी का WARRANT जो है लिखित रूप से होना चाहिए, लिखित रूप से होना चाहिए, यानी कि इन writing होना चाहिए। ठीक है, जो WARRANT होता होगा वो जो है writing होना चाहिए, यानी कि लिखित रूप से होना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ जो है ये बात करता है, दूसरा पॉइंट ये कहता है कि न्यायालय के पीठासीन अधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित होना चाहिए। ठीक है, यानी कि जिस जो, जो कोर्ट जो है इसको जारी किया गया है वो उसके द्वारा क्या होनी चाहिए, हस्ताक्षर किया हुआ ना, हुआ चा, हुआ जाना चाहिए। ठीक है, यानी कि जिसने वो जारी किया है ऐसे पीठाधीन, पीठासीन अधिकारी का, ठीक है, हस्ताक्षर होना चाहिए। तो हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं हस्ताक्षर, हस्ताक्षरित होनी चाहिए, ठीक है। किसके द्वारा? जो कोर्ट का जो ऑफिसर होता है, ठीक है, उसके द्वारा जो है पीठासीन, अ, जो अधिकारी होता है उसके द्वारा हस्ताक्षरित होना चाहिए, ठीक है। और तीसरा पॉइंट ये चीज़ हम देखेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे एक लिखा है कि न्यायालय की मुद्रा लगी होनी चाहिए, यानी कि वो जो है वान, यान जो Warrant हम भेजेंगे कोर्ट के द्वारा जो जाएगा उस पर जो है न्यायालय की मुद्रा लगी होनी चाहिए, ठीक है। ये पॉइंट जो है हमको यहाँ से देखना है, ठीक है। यानी कि बेसिकली जो Section 70 का जो क्लास 1 क्या कहता है, तीन पॉइंट को हमको यहाँ पे ध्यान देना है। पहला कि गिरफ्तारी का Warrant जो है लिखित रूप से होना चाहिए, दूसरा ऐसा Warrant जो है, तो तीसरा पॉइंट यहाँ पे है न्यायालय की जो है मुद्रा लगी होनी चाहिए। तो जो बेसिकली जो Section 70 का क्लास 1 जो है यहाँ पे बताता है, उससे निकल करके 3 पॉइंट्स आते हैं, लेकिन जो है कुछ एडिशनल पॉइंट हैं जो Warrant में होने चाहिए, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। चौथा जो पॉइंट है एडिशनल जो यहाँ से स्टार्ट होता है, चौथा पॉइंट ये है कि जो भी Warrant होगा ऐसे व्यक्ति का उस पर नाम और पता जो है, नाम और पता जो है स्पष्ट रूप से होनी चाहिए, यानी कि क्लियरली जो है उस व्यक्ति का नाम और पता जो है उस पर लिखा होना चाहिए। और जो पांचवा जो चीज़ है उस पर जो है अपराध का वर्णन भी होना चाहिए, ठीक है, यानी कि कौन से अपराध से संबंधित वो जो Warrant जारी किया गया है उसका भी वर्णन ऐसे Warrant में किया जाना चाहिए। और एक और जो है एडिशनल पॉइंट है छठा नंबर, उस पर जो है यदि वो जिस व्यक्ति के विरुद्ध यानी जिस, जिस Warrant का निष्पादन के लिए उस, जिस व्यक्ति के पास भेजा जा रहा है ऐसा Warrant, तो ऐसे व्यक्ति का यदि कोई पद है या उससे पद से संबंधित कोई Warrant जारी किया गया है तो ऐसे पद का भी वर्णन होना चाहिए। बात करते हैं धारा 70(2 के बारे में। Section 72 क्या कहता है तो उसको देख लेते हैं। इसमें ये लिखा है कि ऐसा प्रत्येक Warrant तब तक प्रवर्तन में रहेगा जब तक वह उसे जारी करने वाला न्यायालय द्वारा रद्द नहीं कर दिया जाता है। ये पॉइंट्स आपको दिमाग में रखना है, यानी कि वो जो है तब तक जारी रहेगा, तब तक प्रवर्तन में रहेगा जब तक कोर्ट के द्वारा जो है उसे रद्द नहीं कर दिया जाता है, या दूसरा कंडीशन है जब तक वह निष्पादित नहीं कर दिया जाता है। यानी कि बात करें Warrant की, तो Warrant आखिर में कब तक जो है अस्तित्व में रहेगा, यानी कि जिसके विरुद्ध जो है Warrant जारी किया गया है वो Warrant कब तक अस्तित्व में रहेगा। तो दो पॉइंट से, पहला जब तक रद्द नहीं कर दिया गया हो, ठीक है, और दूसरा जो है अगर उसका निष्पादन नहीं किया गया हो, ठीक है। दो पॉइंट्स आपके दिमाग में रखना है। ये 70 का सबसेक्शन 2 कहता है कि Warrant यदि कोर्ट के द्वारा रद्द कर दिया गया है या निष्पादित कर दिया गया है तो ऐसी स्थिति में Warrant समाप्त हो जाएगा, ठीक है। यदि नहीं किया गया है तो Warrant जो है ऐसी स्थिति में वो अस्तित्व में रहेगा। यही 70 का सब क्लास 2 कहता है।